जो जाकर अपने बेटे से कहती है उठ जाओ उठने का टाइम हो गया है इसके बाद ये अपने बेटे को कार में बिठाती है और ये लोग एक नई जगए पर शिफ्ट हो जाते हैं इस लेडी का नाम लॉरा है लॉरा जिस जगए पर जाती है वहाँ पर वो एक आदमी से मिलत यह आदमी उस घर का ओनर है जिस घर में लॉरा ने अपने बेटे के साथ रहना है फिर लॉरा अपने बेटे को घर लेकर जाती है और वहां जाकर उसको नया घर दिखाती है मगर यहां पर हम देखते हैं कि बच्चा इस बात से बिल्कुल भी खुश नहीं है उसको यह नया घ जर है वहीं पर हम बच्चे को देखते हैं जो खेलते खेलते पास ही एक पॉंड तक पहुंच जाता है अब लॉरा को शक होता है कि उसका बेटा कहा पर है वह इपने बेटो धूंटे धूंटे पॉंड़ i he वो अपने बेटे से कहती है कि यह जगह बहुत ज़्यादा खतरनाक है और आइंदा तुमने यहाँ पर नहीं आना नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि इसका बेटा सो रहा है और लॉरा भी सोफे पर बैठे सो रही है लॉरा ड्रीम में देखती है कि उसे ताला में से एक मॉन्स्टर निकला है और वो एक लेडी को उसमें धकेल रहा है जबकि हम लॉरा के बेटे को देखते हैं जो रूम में सो रहा था तब ही वो फॉरन से चिलाने लगता है वो अपनी मदर को गुला रहा था अब जो लॉरा बहुत ज़्यादा डरावना सपना देख रही थी अब जल्दी से अपने ड्रीम से जाग जाती है और अपने बेटे के पास भागती है और इसका बेटा कहता है कि मेरी विंडो के बार एक मॉन्स्टर है लॉरा कहती है कि ये एक डरावना खाब है मैंने भी ऐसा ही डरावना खाब देखा है जबकि यहाँ पर कोई भी मॉन्स्टर नहीं है लॉरा के फोन पर किसी की कॉल आ रही है और ये कॉल पिक करती है अब आपकी वज़े से मेरे हस्वेंड को पता चल गया है कि मैं कहां पर हूँ वही पर हम इसके बेटे को देखते हैं जो अभी भी अपने रूम में डर रहा था मॉंस्टर के आने से वहाँ पर लॉरा भी अपने मुँपर ब्लैंकिट ले लेती है तब इसको अपने बच्पन की याद आती है जब यहाँ पर ये स्लैप पड़ रही है और घोस्ट को बुला रही है पर तब ही इसके पास इसकी ग्राण मदर आती है वो इससे कहती है कि तुमारे लिए जितना ये सब कुछ मुछ मुछिल है मेरे लिए इतना सब कुछ मुछिल नहीं हो आता इसकी ग्राण मदर इससे पूछती है क्या अभी भी घोस्ट नहीं आया तो ये कहती है वो तो सिफ बेस्मेंट में ही आता है वो यहाँ पर नहीं आता और उसके बाद हम लॉरा को देखते हैं जो एक डॉक्टर को कॉल कर रही होती है फिर डॉक्टर को बताती है कि शायद उस agtर उसको बताती है घरका सीक लिग कर रहा है और टीवी भी खुद बखुद बंध हो जाता है अब इस घर के ऑनर उसको बताते है कि ये टीवी तो पहले ही लोग छोड़कर गए हैं जो यहाँ पर रहा करते थे और टीवी प्रचा हम लोग नहीं उठा सकते और ना ही हम लोग उसके खराब होने के जिम्मेदान हैं। मॉंस्टर से छुडवाने की कोशिश कर रहा था और अपनी मदर को भी आवाज देकर बुला रहा था पर उसकी मदर तो घर से बाहर थी अब बच्चे की आवाज आती है ये घर के अंदर जाना चाहती थी मगर तभी पता चलता है कि घर का डोर तो लॉक्ड हो चुका है अब ये लॉक को खोलना चाहती थी इसको समझ नहीं आ रही थी कि घर का डोर कैसे लॉक्ड हो गया अब ये लॉक को तोड़ देती है और तोड़ कर घर के अंदर एंटर हो जाती है और अब ये जल्दी से अपने बेटे के रूम में जाती है जो दर्वाजे पर खड़ा था जो बहुत ज़्यादा गुस्से में था ये अपनी मम्मी से कह रहा है कि मुझे यहा पर नहीं रहना मुझे अपने घर वापिस जाना है ये अपने बेटे से कहती है कि तुम यहाँ से कहीं नहीं जाओगे और जो कुछ भी हुआ वो एक ड्रीम था लॉड़ा अपने बेटे को स में रहने वाली लेडी है मैंने इससे बात की है ये बहुत जादा प्रीटी बहुत जादा प्यारी है और मैं इसको समझ गया हूँ और मैं इससे नहीं डरता आपको भी पॉर्ण पर जाना चाहिए और इस लेडी से मिलना चाहिए तब ही हम देखते हैं कि लेडी लौरा से मिल लगने लगती है तभी ये पानी में गिर जाती है ये उसी पॉंड का वाटर था और ये उसकी घराई में जा रही थी अब जब पानी से बाहर आ जाती है तो इसके कपड़े गीले थे मगर इसके कपड़े खुद बखुद शुश्क हो जाते हैं हम देखते हैं कि जहां पर ये खड़ी थी, वहीं पर इसका बेटा खड़ा था, ये अपनी मदर से पूछता है, क्या आपने पॉंड लेडी को देखा, तो ये बहुत ज्यादा डर जाती है, और अपने बेटे से कहती है, जाओ जाकर सो जाओ, रात हो चुकी है, लौरा का बेटा उससे कहता है, कि वो लेड आ चुकी है, मगर लौरा उस पॉंड लेडी को अपने बेटे के आसपास नहीं देखना चाती थी, अब इसका बेटा दर्वाजा खोलना चाता था, मगर ये अपने बेटे से कहती है, दर्वाजा मत खोलो, हम देखते हैं, वो लेडी घर के अंदर आ जाती है, तभी लौरा अपने बेटे को घर से भाड़ ले जाती है, ये बहुत जादा डर गई थी, इसका बेटा इसको होसला डेटा है कि आप मत डरें, कुछ भी नहीं होगा, तब ही हम देखते हैं, कि ये दोनों रात काड़ी में ही गुजारते हैं, नेक्स डे, जब ये अपने बच्चे को स्क मुझ भी नहीं किया, लॉरा कहती है कि मैं वेट करूँगी, कब स्कूल से तुम्हारी शिकायत की कॉल आ जाए, अब जब लॉरा अपने घर आती है, तो ऑनल लेडी पहले से ही घर की तलाशी ले रही थी, तो लॉरा इससे कहती है, आप ज़रूर घर में ड्रक्स चेक करने आई हैं, जिसका आपको मुझ पर शक है कि मैं लेती हूँ, तो ये लेडी कहती है, क्या तुम्हें लगता है, घर में कोई प्रॉब्लम है, मगर घर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, और अब मैं तुम्हें घर में रहने के लिए सिर्फ एक माइना देती हूँ, इसके बा पूल के पास चला जाता है जहां पर पहले भी गया था इसको यह बात पता चल जाती है कि अपने बेटे के पीुछे जाती है तबी। उसका नेब के जारा होता है में यहां से जा रहा हूं मनें जाने के लिए तैयार हूं और इसके बाद वो उसी अपने साथ ले गई थी, तभी ये फॉरन से अपने बेटे को बचाती है और बचा कर तालाप से बाहर ले आती है, अब ये अपसेट रहने लग गई थी अपनी जॉब से भी रिजाइन दे देती है, क्योंकि जॉब वालों को ये पता चल जाता है कि ये अलकोहॉल पीती है, और उसके बाद ये अपने बेटे को स्कूल लेने जाती है इस बार इसका बेटा स्कूल में इसका वेट नहीं कर रहा था ये अपने बेटे को ढूनने लग जाती है, कि वो कहाँ पर है, तभी वहाँ पर पुलिस भी आ जाती है लौरा पुलिस को बताती है कि मेरा बेटा गुम हो गया है और अभी सभी इसके बेटे को ढूनना शुरू कर देते हैं इसके बाद एक officer इसके पास आती है और कहती है कि हम आपके बेटे को नहीं ढूंड सकते क्योंकि actually मैं इसके बेटे की तो death हो चुकी थी इसके बेटे की death एक साल पहले हो चुकी थी और अब तक ये खयालों की दुनिया में रह रही थी क्योंकि ये इस बात को मानना ही नहीं चाहती थी कि इसके बेटे की death हो चुकी है अब officer भी इससे पूछती है कि आपके बेटे के साथ क्या हुआ था ये officer को बताती है कि एक दिन grocery की चीज़े लेने के लिए जब ये kitchen में गई थी तभी इसके बेटे के साथ कुछ गलत हुआ है तभी ये पॉंड की तरफ जाती है जो कि actually में इसका बेटा पॉंड में डूप डूप चुका था अब ये अपने बेटे को उस पॉंड से बाहर निकालती है और उसको CBR treatment देती है तभी वहाँ पर ambulance आती है और इसके बेटे को hospital लेकर जाती है मगर actually में इसके बेटे की death हो चुकी थी मगर इस लेडी का ये मानना था जब इसने अपने बेटे को treatment दिया था तो वो ठीक हो गया था और अब तक ये खयालों की दुनिया में ही रह रही थी क्योंकि ये हकीकत को accept नहीं करना चाहती थी अब ये officer से कहती है कि मुझे पानी चाहिए जब officer वहाँ से जाती है तो ये भाग जाती है अब जब ये बाहर आती है तो ये एक city में थी और इसके बाद सुनसान जगे पर जाती है वहाँ पर ये अपने बेटे के साथ रहा करती अब ये अपने बेटे को ढूंती है जो कि कहीं भी नजर नहीं आ रहाता और ये dining table पर देखती है तो इसका बेटा इससे कहता है कि mom मुझे यहां से जाना है तब ही ये बेटे से कहती है कि हम नहीं जगे पर shift हो जाएंगे तो तुम्हें अब ड़ने की जरुत नहीं है बच घर में सबी चीजें गिर नहीं थी बहुत ही जादा डरावनी situation बन जाती है वो monster लौरा के सामने थी तब ही monster वहां से गायब हो जाती है अब ये अपने बेटे के पास जाती है कहती है प्लीज मुझे छोड़ कर मत जाओ तब ही इसका बेटा कहता है कि mom जो कुछ होना था व आपको हकीकत को मानना होगा ये अपने बेटे को रोकने की बहुत जादा कोशिश करती है मगर इसका बेटा अब इससे दूर जाना चाता था हम नेक्स सीन में इसी लेडी को देखते है जो अपने बेटे को उसी पॉंड के पास लेकर आई है अब तभी उस पॉंड से वो monster लेडी बहार आती है मगर इस बार वो monster लेडी नहीं थी बलकि वो तो एक pretty लेडी थी और इसका बेटा भी इसको ये बात बताता था कि वो लेडी बहुत जादा pretty और प्यारी है मगर आज पहली बार लॉरा ने उसको असल form में देखा था अब ये अपने बेटे का हाथ उस बेटे को पॉर्ण में ले जाती है नेक्स सीन में हम लॉरा को देखते हैं जो आखिरकार इस ड्रामे से बाहर आ गई थी इसने अपने बेटे की मौत को accept कर लिया था अब यहां घर वापस जा रही थी जहां पर ये रहा करती थी movie यहीं पर end हो जाती है हेलो गाइज आपको ये movie का हिंदी explanation कैसा लगा और आगे आप कौनसी movie का explanation सुनना चाहेंगे कृप्या कमेंट में लिख कर बताएं और मेरे इस चैनल को like और subscribe जरूर करें और हां बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा जिससे आपको समय समय पर आने वाली movies की notifications मिलती रहें ध कर दो